अमेरिका के प्रतिबंदों से मिली छूट की अवधी इस महीने की शुरुआत में समाप्थ होने के बाद भारत ने इरान से कच्चा तेल खरीदना बंद कर दिया है इस जानकारी अमेरिका के भारत के राज़ूत हर्श वर्धन शंगला ने दी है उन्होंने कहा कि भारत ने इरान के साथ ही वेनेजुएला से भी कच्चा तेल खरीदना बंद कर दिया है आपको पता दे कि अमेरिका ने जन्वरी में वेनेजुएला के कच्चा तेल उत्पादन और बिक्री पर प्रतिबंद लगाया था वहां के सोशलिस्ट प्रेसिडेंट निकोलस मदूरो पर सत्ता छोड़ने का दबाव बनाने की कोशिश के तहट अमेरिकी राश्टुपती डोनाल ट्रम्प ने वेनेजुएला पर ये प्रतिबंद लगाया था वह इरान के साथ 2015 में एक परमानू समझोते से खुद को अलग करने के बाद अमेरिका ने उसके खिलाव पिछले साल नवेंबर में कई आर्थिक प्रतिबंद लगाने की घोशना की थी हाला कि उनसे आठ देशों को इन प्रतिबंदों से 6 महीने की छूट दी थी ये वे देश हैं जो इरान के सरवाधिक कच्चा थेल खरीदते हैं और इन देशों में भारत भी शामिल था